नाजरीन welcome back. आप देख रहे हैं Ek Mulaqat Doctor Ke Saath, मेरे यानी डॉक्टर फरहाना चोगले के साथ। आज हमारे साथ है फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर समाना सैयद। डॉक्टर, हम आपसे एक अहम सवाल पूछना चाहेंगे। अक्सर हम सुनते हैं नमाज is the best form of exercise. As a physiotherapist आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगी?
जी बेशक नमाज़ एक बहुत ही अच्छा फॉर्म है एक्सरसाइज का। एक हमें इस्लाम की तरफ से एक बहुत अच्छा तोहफ़ा है नमाज़। जिस तरह से उसकी डिज़ाइन की गई है, जिस तरह से उसके जो एक एक स्टेप्स हैं वो हमारे बॉडी के लिए, हमारे हर एक मसल्स के लिए, हमारे हर एक जॉइंट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है। अगर आप पाँच टाइम की नमाज़ भी अगर आप पढ़ें तो ये बोला जाता है कि आपकी बॉडी बहुत फ्लेक्सिबल रहेगी। बट हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो यूजुअली हमसे क्वेश्चन पूछते हैं कि नमाज़ is a good form of exercise, but फिर भी हमें बैक पेन हो रहा है, हमारी रीढ़ की हड्डी ख़राब हो रही है और अब हमें डॉक्टर ने मना कर दिया कि आप झुक के नमाज़ नहीं पढ़ो, तो अगर वो इतनी अच्छी है तो फिर हमें प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
राइट।
बहुत ही बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है लोगों का ये। इनफैक्ट खाली हमारे मुस्लिम्स में नहीं, इस्लाम के बाहर भी जो लोग हैं वो भी पूछते हैं कि अगर नमाज़ इतना अच्छा फॉर्म है तो फिर आपको क्यों ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं। प्रॉब्लम ये है कि हम सिर्फ एक चीज़ पे टारगेट करते हैं कि आपकी नमाज़ के वजह से आपको ये हो रहा है, हम अपने पूरे दिन की एक्टिविटी पे ध्यान नहीं देते हैं। पहले का जनरेशन अलग थी, अभी की जनरेशन अलग है। अभी दिन भर लोग क्या एक्टिविटी कर रहे हैं उसके ऊपर बहुत डिपेंड करता है कि हमारा बेसिक बॉडी का स्ट्रक्चर या बॉडी में जो पेन हो रहा है वो कैसा है। लाइक लोगों का वेट बढ़ रहा है जंक फूड के वजह से, अपना वेट कंट्रोल नहीं कर रहे हैं लोग, उसके बाद एक्टिविटी कम है, पूरा दिन नहीं बैठते, कुछ काम नहीं करते हैं और फिर पाँच टाइम नमाज़ पढ़ते हैं। ये भी कहीं की सही बात नहीं है, क्योंकि पहले के टाइम पे लोग इतनी ही वॉकिंग करते थे, इतनी एक्टिविटी करते थे, तो एक तरह से नमाज़ एक उनके लिए स्ट्रेचेस था, एक प्रॉपर स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस थी। बट अगर आप एक दिन दिन में कुछ नहीं करके अगर आप सिर्फ पाँच टाइम नमाज़ पढ़ के ये सोच रहे हैं कि आप एकदम हेल्दी रहेंगे तो that is wrong. सो आप ब्लेम नहीं कर सकते हैं उस चीज़ को। ये मैं अपने सारे पेशेंट्स को भी कहना चाहूँगी, एक नॉर्मल जनरेशन को भी, कि आप हर एक चीज़ को पूरे प्रॉपर नज़रिए से देखिए। नमाज़ बहुत अच्छी एक्सरसाइज है एक जनरल इंसान के लिए, बट उसके साथ साथ आपके लिए बाकी एक्टिविटीज़ आप क्या कर रहे हैं वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। नमाज़ के हर एक स्टेप में जैसे जिस तरह से आप सजदा करते हैं, आप रुकू में जाते हैं, वो हर एक जॉइंट को, हर एक बड़े बड़े मसल्स को स्ट्रेच करता है। साथ में आपके ब्रेन की तरफ आपका सर्कुलेशन बढ़ाता है। जैसे जब आप सजदे पे जाते हैं आपके ब्रेन में उस टाइम मैक्सिमम सर्कुलेशन रहता है। जब आप खड़े होते हैं तो आपकी स्पाइन स्ट्रांग होती है। आप जब रुकू पे जाते हैं आपकी स्पाइन फ्लेक्सिबल होती है, स्ट्रेच होती है। उसका हर एक स्टेप, उसमें शोल्डर मूवमेंट्स है। जब आप जब आप कुनूत पे जाते हैं तब उस टाइम आपके शोल्डर मसल्स यूज़ होते हैं। तो ऐसा कोई भी मसल नहीं है जो नमाज के पूरे एक्टिविटी में यूज़ नहीं किया गया हो। हेड टू टो आपका हर एक मसल स्ट्रेच होता है और स्ट्रेंथन होता है। सो नमाज बहुत ही अच्छा फॉर्म है एक्सरसाइज का, बट उसके साथ आपके रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है, आपके दिन भर क्या एक्टिविटी है, आप उस पर भी फोकस करिए, साथ में अपने खाने पीने पे। तो ऑफकोर्स आपको इससे कोई हार्म नहीं होगा एंड Continue praying, that's all.
तो नाज़रीन, आपने सुना डॉक्टर समाना ने एक बहुत बहुत ही अहम और बहुत ही अच्छी बात कही कि येस, नमाज definitely is the best form of exercise. ये आपके जिस्म के मसल्स के लिए, आपकी जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए बहुत ही अच्छा है। मगर आप ये भी ध्यान रखें कि नमाज should not be the only form of exercise, यानी आप ध्यान रखें कि आप इसके साथ ही वॉकिंग और दूसरे तरीके के एक्सरसाइज भी करें। साथ ही साथ जैसे डॉक्टर ने कहा, आपके खाने पीने पे ध्यान दें। और उन्होंने पहले ये भी बताया था हमें कि आपका पोस्चर, यानी जिस तरीके से आप उठते हैं बैठते हैं, ये भी बहुत अहम है ताकि आपको और कोई तकलीफ़ ना हो। डॉक्टर समाना, जाते जाते हम आपसे एक सवाल ज़रूर पूछना चाहेंगे। अक्सर माशरे में ये सवाल उठता है कि फ़िज़ियोथेरेपी मतलब बहुत महंगी महंगा इलाज होगा, क्योंकि एक बार से ही इलाज नहीं होता है, बार बार जाना पड़ता है। तो क्या फ़िज़ियोथेरेपी बहुत एक्सपेंसिव होता है? इसके बारे में आप क्या बताएंगे हमें?
जी, फिजियोथेरेपी एक्चुअल में देखिए हर एक मेडिकल ट्रीटमेंट एक्सपेंसिव होता ही है। मैं आपको ये नहीं बोलूँगी कि हाँ एकदम चीप होता है। प्रॉब्लम ये है कि लोगों को ये लगता है कि जब आप एक बार फिजियोथेरेपी सेशन के लिए आ रहे हो तो हम उनको बोलते हैं कि आप एक वीक के लिए आइए, टेन डेज़ के लिए आइए, जो पेशेंट्स को यूजुअली समझ में नहीं आता है। थिंग is that कि अगर आपको एक कोई डॉक्टर मेडिकल डोज दे रहा है एक मेडिसिन का, सपोज एक पेन किलर का या आपको कोई भी मेडिसिन का, वो आपको दस दिन का कोर्स देता है कि आपको ये दवाई दस दिन खानी है, एक महीना खानी है। वैसे जिस तरह मैंने आपसे कहा कि हमारे अंदर मशीन्स होती हैं, ट्रीटमेंट्स होते हैं जो हम देते हैं, तो उसका भी एक प्रॉपर कोर्स होता है कि अगर कोई भी, अगर मैंने आपको मशीन स्टार्ट की तो वो टेन सिटिंग्स या टेन डेज आपको लेना पड़ता है, तभी उसका इफेक्ट आपके बॉडी पर आएगा।
अच्छा, राइट।
एंड ये इफेक्ट परमानेंट इफेक्ट रहता है, ये टेम्प्रेरी इफेक्ट नहीं रहता है। बट यूजुअली पेशेंट्स को ये नहीं समझ में आता, उनको लगता है पर डे पे पैसे पे करने पड़ेंगे या एक्सपेंसिव होता है। बट अगर लॉजिकली आप देखें, अगर आप हॉस्पिटल में एडमिट हो रहे हैं तब भी आपको उससे डबल पे करना पड़ता है।
या सर्जरी अगर आपकी हो रही है,
एंड अगर आपने फिजियोथेरेपी अवॉइड किया और उसके बाद अगर उसी चीज़ की सर्जरी हो गई, तो जैसे मैं हमेशा अपने पेशेंट्स को कहती हूँ कि आप दस रुपये की बीमारी को दस हज़ार की बनाने के बाद रियलाइज़ करते हैं कि एग्जैक्टली वो क्या है। तो बेसिकली वो सिर्फ एक मिथ है कि फिजियोथेरेपी बहुत एक्सपेंसिव है। हर एक का चार्जेस जैसा भी हम लेते हैं वो पेशेंट के हिसाब से होता है, उनकी सिवियरिटी ऑफ ट्रीटमेंट के हिसाब से होता है। बट अगर आपका फिजियोथेरेपिस्ट आपको जितने भी सेशंस बोल रहा है करने के लिए, आप वो प्रॉपरली कंटिन्यू करिए, क्योंकि बहुत बार पेशेंट्स आधे सेशंस में छोड़ के चले जाते हैं एंड फिर वो चीज़ कभी ठीक नहीं हो पाती है, क्योंकि हम कोई मेडिसिन यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम हमारा ट्रीटमेंट जो है वो लोकलाइज्ड एरिया पर है, तो we need little time to treat that.
पूरा फ़ायदा नहीं होता है।
But हाँ, वो परमानेंट क्योर होता है उस चीज़ का, आपको बार बार मेडिसिन पे डिपेंड नहीं रहना पड़ता है।
ओके, नहीं रहना पड़ता है। तो नाज़रीन, अगर आप ये भी सोच रहे हैं कि आपको रोज़ फिज़ियोथेरेपिस्ट के पास जाना है और रोज़ पैसे देने हैं, तो आप ये भी ध्यान में रखें कि जो आप अभी पे कर रहे हैं वो फ्यूचर की सर्जरीज़ को प्रिवेंट कर सकता है, जिसका कॉस्ट लाखों में होता है। साथ ही साथ आप उसकी तकलीफ़ भी अवॉइड कर रहे हैं और दवाइयों का अननेसेसरी साइड इफ़ेक्ट्स भी अवॉइड कर रहे हैं। तो प्लीज़ अगर आपको किसी फिजियोथेरेपिस्ट ने बोला है कि आपको इतने दिनों के लिए वो ट्रीटमेंट फॉलो करना है, तो उसमें कंजूसी ना करें और वो ट्रीटमेंट पूरी तरह फॉलो करें। Thank you doctor Samana आने के लिए हमारे शो पर। और बहुत सारे ऐसे कंसेप्शंस और मिथ्स थे जो आपने आज आकर क्लियर किए। Thank you very much, it was a pleasure having you.
Thank you.
सेम है।
तो नाजरीन, ये था हमारा आज का एपिसोड जो था फिजियोथेरेपी के ऊपर। हमारे अगले एपिसोड में हम बात करेंगे एक बेरियाट्रिक सर्जन से। एक बेरियाट्रिक सर्जन वो सर्जन है जो आपके मोटापे को कम करने के लिए सर्जरी करता है, यानी फैट्स को निकालने का सर्जरी होता है या फिर पेट की साइज़ को कम करने का। मगर इसके बारे में हम और जानेंगे डॉक्टर से। तो अगर आपको बेरियाट्रिक सर्जरी के ऊपर कोई सवाल है, आप फ़ोन करके हमें बताएं। हमारा नंबर है zero double two two three four five four six seven six. आप अपने सवाल ईमेल भी कर सकते हैं D S M WIN seven eight six at the rate Gmail dot com पर। आपके सवाल हमारे शो का हिस्सा बनेंगे। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।